कराहल के पूर्व सरपंच नंदकिशोर आदिवासी ने विधायक टिकट के लिए भरे हुंकार। खबर कराहल से है, जहां सोशल मीडिया पर पूर्व सरपंच की एक पोस्ट वायरल हो रही है, जिसमें कराहल पंचायत के पूर्व सरपंच और अनुसूचित जनजाति मोर्चा के प्रदेश मंत्री नंदकिशोर आदिवासी ने भाजपा की विधायक रेस में खुद की उपेक्षा होने के चलते बहुत दुखी हैं। उन्होंने पार्टी से रोष व्यक्त किया है और पार्टी से मांग की है कि इस बार विजयपुर विधानसभा से उन्हें टिकट दिया जाए और विश्वास दिलाता हूं कि मैं विजय प्राप्त करूंगा। वो अपने आदिवासी समाज के संख्या बल और अन्य समाज के करीबी और भाजपा पार्टी के कर्तव्य निष्ठा कार्यकर्ता होने के नाते इस टिकट की मांग कर रहे हैं और यदि ऐसा नहीं होता है तो उनका समाज जो फैसला करेगा वो उस फैसले के साथ रहेंगे। उनके इस चुनावी संग्राम में उनके कई समर्थक साथ आए, जिनमें कई सरपंच और समाज के प्रतिष्ठित लोग मौजूद हैं।
आज हमारे बीच मौजूद हैं कराहल की वो शख्सियत जिस जो किसी भी परिचय परिचय की मोहताज नहीं है। इन्होंने बहुत राजनीतिक इनका गणित रहा है, राजनीतिक भूमि से हैं और इनका गांव जो सोनीपुरा है, अगर उसको अतिशयोक्ति ना माना जाए तो वो इन्हीं के नाम से जाना जाता है। आज लगातार व्हाट्सएप ग्रुपों में एक खबर वायरल हो रही थी कि नंद किशोर जी कुछ टिकट को लेकर अपना रोष व्यक्त पार्टी से कर रहे थे। ये बता रहे थे कि मैंने इतना कार्य पार्टी के लिए किया है और मैं इतने पदों पर यहाँ रहा हूँ, फिर भी मेरा नाम उस विधायक पद की रेस में क्यों नहीं है, जबकि मेरा तो पूरा जीवन ही बीजेपी को समर्पित है। अब हम इनसे मिल के जानेंगे क्या सर को सर की कमियां हैं, क्या इन इनको नज़रअंदाज पार्टी किस लिए कर रही है।
मैं
जी नमस्कार सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे।
नमस्कार नमस्कार।
क्या कहना चाहते हैं आप हमारे माध्यम से, क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं संदेश यही देना चाहता हूँ कि मैं वर्कर रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी में। मैं नहीं, मेरे बड़े भाई साहब बीस साल तक लैम्प सोसाइटी अध्यक्ष रहे और फिर मैं भी रहा, मैं जिला अध्यक्ष भी रहा दो बार का मोर्चे का, और अब वो करहाल इतनी बड़ी तहसील है उसमें मैं सरपंच रहा हूँ और कार्य करे मैंने जनता के हित में, समाज के हित में, पर समाज के हित में। तो हमारा परिवार एक तरह का गांव सोनीपुरा भारतीय जनता पार्टी में माना हुआ चला आ रहा है और संघर्ष के जब कोई इस भारतीय जनता पार्टी में कोई वोट नहीं देता तब से हम भारतीय जनता पार्टी में हमारा काम पूरा परिवार और हमारा एक स्नेह बना रहा रहा है कि हम उसी पार्टी में काम करते आ रहे हैं। और आज आदिवासी भाई हमारे भारतीय जनता पार्टी में जबकि पहले कोई वोट नहीं देता था, आज सत्तर पचहत्तर परसेंट आज भारतीय जनता पार्टी में आज जनाधार आदिवासियों को देता आ रहा है। लेकिन बीच वाले जो आज हम लोगों को गुमराह कर रहे हैं, सक्रियता को, और जो कोई लगे टू और वैसे कोई ऐसे आदिवासियों को, जब हम परंपरा से उस पार्टी में चले आ रहे हैं, उनको नाम ही नहीं है पार्टी में, भारतीय जनता पार्टी में। लेकिन हमारे जो कोई मुद्दे हैं वो अधूरे रह जाएंगे। हम इसलिए कर रहे हैं कि हमारे आदिवासी समाज का जी जो भी मांगे हैं उनकी उनकी मांगों को रखा जाएगा विधानसभा में, और जो भी कोई पिछड़े वर्ग के जो भी है सभी जात के, उनकी भी मांग रखी जाए। पहले जो कि हाँ हमने एक संगठन करके एक एकता बताई थी आदिवासी समाज ने कि हमें एक लड़ाना है। तो हमने थोड़ा बुज़ुर्ग के नाते सीताराम जी आते थे तो उनका जी हमने खड़ा किया, लेकिन वो वो भी नहीं थे। हमारे जो हम पार्टी में जब से रहते आ रहे हैं, जब भी वो भी नहीं थे, सीताराम जी नहीं थे, सुरसन पाल भी नहीं है, कोई भी नहीं है। जब से पार्टी बनी है, जब से गुलाब सिंह एमएलए से थे, जब से हम चलाए आ रहा हमारा परिवार। इसलिए आप हमारा एक ये उद्देश्य है कि हम पार्टी से इसलिए निवेदन कर रहे हैं कि हम जो योग्यता और समाज को देखने वाला, पर समाज में देखने वाला, उसको टिकट नहीं मिला आदिवासी को तो फिर क्या करेगा वो। वर्सेस और वैसे जातिवाद भी देखा जाए तो आज हमारा बहत्तर सत्तर हज़ार आदिवासी वोट है। तो इस चीज़ को भी देखा चाहिए, देखना चाहिए पार्टी को।
सर का कहना है कि जब गुलाब सिंह जी जब पार्टी में हुआ करते थे तब से इनका परिवार उसी पार्टी में है। यानी सर कहा जाए तो 2003 में जब ये बीजेपी अस्तित्व में आई madhya pradesh में, तो उससे पहले से आप इसमें कार्य कर रहे थे?
पहले से काम करते आ रहे हैं। मेरे बड़ा भाई साहब थे, पहले गुलाब सिंह एमएलए थे, दुर्गालाल विजय थे। जनसंघ के जमाने से जब एक बार सिंधिया जी यहाँ से लोकसभा चुनाव लड़े थे और अटल जी सिंधिया जी माननीय जी वो लोकसभा का लड़े थे, जब हमारे श्रीमान अटल जी यहाँ से संसद का लड़े थे, उसी ज़माने से हमारा परिवार उसी में और हम लोग उसी में कार्य करते चले आ रहे हैं।
यानी दे, यानी देखा जाए तो पार्टी की जब शुरुआत यहाँ हुई है, विशेषकर इस कराल क्षेत्र में देखी जाए तो जब इस पार्टी को कोई जानता नहीं था, पंजे के निशान का ही एक पहचान मानी जाती थी, तो कमल के फूल को खिलाने में जो इन्होंने अपना अमूल्य योगदान दिया और जो इन्होंने अपना पूरा जीवन दिया, उसको एक तरह से नकारा जा रहा है।
बरकरार पहचान मानी जाती।
पार्टी की विधायक की रेस में इनका कोई नाम नहीं है। ये बोल रहे हैं कि कुछ नए नेता जो अभी अभी पार्टी में आए हैं उनका विधायक की रेस की में नाम है और मैं जड़ से जुड़ा हुआ हूँ ज़मीन से, तब भी ऐसा नहीं है सर। और क्या ऐसी बुनियादें हैं नंदकिशोर जी जिससे आप विधायक के टिकट की उम्मीद रखते हैं कि आपको पार्टी टिकट दे?
देखो, हमने इसलिए बुनियाद हमारी ऐसी है कि हमने आदिवासियों के और पर समाज के बीच में हमने काम किया है, निष्पक्ष होके, कोई भ्रष्टाचार नहीं फैलाया हमने आज तक। और हमारी आदिवासी वाली बात नहीं, अन्य समाज में भी हमारा व्यवहार देखा जाए कि नंदकिशोर आदिवासी का व्यवहार कैसा है, उस परिवार का कैसा है। हम अपने मतलब से वो नहीं कह रहे कि हमें टिकट देकर, दबाव देकर के टिकट दिया जाए, लेकिन आप देखिए पर समाज से पूछिए कराल क्षेत्र में, और माननीय ऊपर वाले जो हमारे वरिष्ठ बैठे हैं कराल श्योपुर, श्योपुर जिले में, उनसे पूछा जाए कि ये परिवार भारतीय जनता पार्टी में कब से जनसंघ से मिला हुआ है। तो हमारा एक ही लक्ष्य है कि हमारे आदिवासियों की आवाज़ हमें रखनी है। यदि हमारी पार्टी बनती है और सत्ता में आती है तो हम आदिवासी और सभी वर्ग के, छोटे वर्ग के सभी जातिवाद को लेकर के मैं ऐसी चीज़ की इच्छा रख रहा हूँ।
नंदकिशोर पूर्व सरपंच जी ने एक बात बड़ी अच्छी की है कि इन्हें केवल आदिवासी जो वोटर हैं वो तो इनके हैं ही, ये सभी समाज में इनकी लोकप्रियता है। इन्होंने किया है आठ साल यहाँ सरपंच जो कराल जैसी पंचायत के सरपंच रहे हैं, इनके ही कार्यकाल के दौरान कोरोना ऐसी महामारी ने भी देश में पैर पसारे थे, उस समय भी इनने जो कार्य किए, आप कुछ ऐसी बात बता सकते हैं कोरोना काल में जो आपने कोई अच्छी बातें यहाँ कराल में अच्छे कार्य किए हो?
नहीं अच्छे करे। कोरोना काल में हम रात दिन रात दिन खड़े रहे, पुलिस बल और बाहर से आते उनका जी सेंट्रलाइज करवाना, दवाई छिड़कना, रात दिन हमने फिर सभी कर्मचारियों को प्रेरित कर करके हमने इस कराल में कोरोना काल से बचाया। यहाँ का कोई भी आज तक हमारा कोरोना काल का ऐसा कोई केस नहीं हुआ। अस्पताल वालों से और उन सबसे मिलकर के हमने काम किया कोरोना काल में और हम फतेह भये। और
कोविड में जब सब लोग घरों के अंदर थे तब ये कह रहे एक सरपंच के बतौर नहीं, एक अच्छे नागरिक के बतौर ये सड़कों पर थे। सैनिटाइजेशन कराया, क्वारंटाइन भी कराए और प्रशासन का भरपूर साथ दिया। तमाम सारी ऐसी बातें थी जो अभी तो ये संक्षेप में बता नहीं सकते उन चीज़ों को, वो इन्होंने की। सर और क्या अगर आपको टिकट सरकार देती है, जो भी इन जो भी चयन कमेटी है वो आपको अगर टिकट देती है तो आप क्या कहना चाहते हैं, आप सीट निकाल पाएंगे या कुछ और बात है?
देखो, सीट तो उनको दिख रहा है और ऊपर जो सुपर जिले में वरिष्ठ बैठे हैं और ऊपर वालों को भी देखना चाहिए कि व्यवहारता चलता है इस वोट में और समाज हमारी एकजाई है। सत्तर हज़ार बहत्तर हज़ार हमारा वोट है और अन्य समाज में भी हमारा दिलचस्प है। यदि हमें टिकट मिलता तो आराम से हम विजय पाएंगे।
विजय प्राप्त पुश कर ले, पुश कर ले थोड़ी सी। ये नंदकिशोर सरपंच जो पूर्व सरपंच हैं उनके साथ उनकी समर्थकों की हुजूम है। ये भी सरपंच हैं प्रेजेंट में, कुछ पूर्व सरपंच हैं और तमाम वो शख्सियत हैं जो आदिवासी समाज में एक अपना ओहदा रखती है और आदिवासी समाज का प्रतिनिधित्व करती है। हम मिलकर जानेंगे, ये लहरोनी में सरपंच हैं। सर, आप इनके समर्थन में यहाँ खड़े हैं, क्या आप उम्मीद रखते हैं, क्या आपको इनमें ऐसा देखा जिससे आप इनको टिकट दिलाने के लिए यहाँ पे आए हैं?
जी बिल्कुल सत्य बात है कि ऐसी असामी को टिकट ना दाओ तो फिर दंगे कौन से को, क्योंकि एक जुझारू नेता समाज में उठने बैठने समाज चलाने वाले और जे की आज समय कौन सो चल रहा है कि जे पुरुष से होते हुए और महिला ने ले लेकर तुम वे पहुंच रहे हैं ऊपर टिकट के लिए, और आदिवासी ने पुरुषन ने छोड़कर महिला ने जा रहा था, महिला पुरुष में ही बढ़ के नहीं भाई जैसे सीताराम जैसे पर, बिना पढ़े लिखे तो महिला क्या कर सकती है। मैं
नहीं, किस महिला को लेकर टिकट की चल रही है, कौन सी महिला, नाम बताएंगे जरा?
वो नाम जो का नाम है उसको गुड्डी बाई, गुड्डी बाई बताई। तो गुड्डी बाई तो जे तो कछु तो देखो कछु ऐसे बने, कछु वोट के हैं, कछु चपोट के हैं, कछु पैसन के हैं। जे तो नेता जे कोई काम के नहीं हमारे नेता। हमें नेता ये चाहिए कि जनसंघ हमारे समाज में और बेसमाज में और भर वक्त काम करे वो नेता को हम टिकट मांग रहे हैं। और, और जे की एक बात और चल रही, दोनों पार्टी से कहना चाहता हूँ कि ये तो बीस हजार वोट अन्य समाज के और एक दस हजार बारह वोट, दस हजार बारह वोट वो मांग रहा है टिकट, और जे की हम साठ सत्तर हजार बारह बैठे चुप, बिल्कुल नहीं है टिकट।
यदि जैसे सीताराम जैसे इनको टिकट मिल जाए तो का मतलब को है, का मतलब को वो कोई विकास नहीं है वहाँ में।
सीताराम जी पिछली बार विधानसभा चुनाव जीते थे 2018 में, उन्होंने क्या कोई विकास कार्य नहीं किए जो आपके उनसे ये शब्द हैं कि सीताराम जी को टिकट मिलने से क्या हुआ?
कुछ नहीं, कुछ नहीं भयो। मैं खुद सरपंच हूँ, वो पंद्रह साल सरपंची करते हो गई और मैं कार करता रहा पंद्रह साल, तो वैसे ही बाम रहा पंद्रह साल सरपंची, पंद्रह साल बाम रहा मैं एकता परिषद में जनहित में खूब काम करवा जी जी जान से। लेकिन ऐसे जुझारू नेतन को जैसे नंद किशोर है, तो ऐसे नेतन को टिकट नहीं दा तो फिर का करेगी फिर जनता। वो ही बा में कांग्रेस में चल रहा है, वो कम दस हजार बार वोटर बार इनको बाको टिकट दे रहे हैं और जे कि हम पचहत्तर अस्सी हजार बार वोट उनको तो कोई सुनवाई नहीं है, कोई पूछे ही नहीं है।
लहरौनी सरपंच साहब का ये कहना है कि जिसकी जितनी संख्या हो उसको उस बल के आधार पर वोट शेयरिंग होनी चाहिए और बीजेपी से टिकट भी उन्हीं व्यक्ति को मिलना चाहिए जिस ये चौरासी महापंचायत अध्यक्ष टुंडाराम लांगुरिया जी हमारे बीच हैं। काफ़ी जुझारू नेता हैं, हम देखते हैं हर समाज के प्रोग्राम में ये अपनी एक प्रथम भूमिका रखते हैं, समाज के लिए बोलते हैं, लड़ते हैं, प्रशासन के आगे भी प्रोटेस्ट करते हैं। इनसे मिलके जानेंगे इनके समर्थन में आए नंद किशोर आदिवासी जी के समर्थन में ये किस किन मुद्दों को लेके आए ना, क्या इनमें ऐसा लगा कि जिससे ये इनके सपोर्ट में कि जिन्हें अगर वोट मिलेगा तो इससे इनको बेनिफिट होगा। जी टुंडाराम जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
क्या आप कहना चाहते हैं सरपंच साहब के बारे में, क्या आपकी राय है?
देखिए, सबसे पहले तो मैं कहूँगा, ना तो मैं कांग्रेस की बात करूँगा ना बीजेपी की बात करूँगा। पिछले पाँच सालों की एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि पिछले पाँच सालों में हमने एक बात रखी थी कि जो भी राजनीतिक पार्टी, चाहे वो बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, जो भी आदिवासी समाज को अपना टिकट देगी हम उसके समर्थन में रहेंगे। और ऐसा हुआ भी। भारतीय जनता पार्टी ने अपना टिकट माननीय सीताराम जी को दिया, हम उससे खुश थे। लेकिन उसके बाद जब प्रक्रिया चली, हम लोगों ने देखा कि सीताराम आदिवासी जी कितना कार्य कर रहे हैं क्षेत्र में, कितनी बुराइयां मिल रही हैं उनके प्रति, कितना अच्छा काम किया है उन्होंने। उनको देख करके आज ऐसा लगता है कि हम लोग पीछे वापस पहुंच गए हैं वही पाँच साल। हमें अब नवीन विकास चाहिए समाज में। हमारा समाज ने बहुत जुल्म सह लिए, बहुत हमारी बहन बेटियों की इज्जत देख ली हमने, बहुत हमारी ज़मीनें छिन गई, ऐसे न जाने कैसे कैसे कांड हुए हमारे समाज में, सब देख लिया हमने। अब हम ऐसी चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करेंगे।
तो आप ये बिल्कुल तय मानते हैं कि अगर नंद किशोर जी को टिकट मिलता है और नंद किशोर जी यहाँ से विधायक, माननीय विधायक भी हो जाते हैं, तो आप इनके कार्य, आपकी सारी भावनाओं पे ये खरे उतरेंगे?
जी हाँ, बिल्कुल मैं मानता हूँ, क्योंकि मैं समाज की बात करता हूँ। नंदकिशोर आदिवासी जी भले ही भारतीय जनता पार्टी से हैं, लेकिन उससे पहले मेरे समाज के हैं।
बिल्कुल सही बात कही है कि पार्टियां बाद में, सबसे पहले समाज है।
हाँ।
इनकी बहुत अच्छी सोच है, इसीलिए जी आज भी चौरासी महापंचायत के अध्यक्ष हैं। जी सर, क्या नाम है सर आपका?
रामचरण है सर मेरा नाम।
गाँव कराल है, वोट लेकर के गाँव में सात हज़ार से ऊपर वोट है कराल के।
जी।
लेकिन इस गाँव का इतनी बात मानता हूँ क्यों कि मैं अगर बस्ती में घुस जाऊँ तो वहाँ से भी वोट लेकर नहीं दे देता हूँ मैं। लेकिन मेरा कहना ये है कि हमारा सरपंच नंद किशोर जी कराल से जीता है और जिताया है मन ने, जिता कर खड़ा करा और काम भी किया उसने।
सही बात।
लेकिन मेरा कहना ये है कि हमरे आदिवासी भाई का ये टिकट मिलना चाहिए, चाहे कांग्रेस दो चाहे भाजपा दो, हमारे आदिवासी भाई का ये ऊपर उठाना चाहते हैं। हमारे आदिवासी भाइयों की कोई सुनवाई भाजपा भी नहीं करती है ना कांग्रेस नहीं करती है। लेकिन छोटा सा आदमी सरपंच होते हुए नंद किशोर ने हमारी सुनवाई करी है, उसने खड़ा किया, तो हम उसका ये चाहते हैं कि टिकट इसी के लिए दिया जाए, हम उसके पीछे जान लगा देंगे और नंद किशोर का ये जिता करके और खड़ा कर देंगे पार्टी में, हार नहीं आने देंगे।
रामचरण जी बड़े ही जोशीले नेता हैं और कह रहे हैं कि मेरी इतनी यहाँ पे पहचान है या मेरी इतनी समाज इज्जत करता है कि मैं जिस भी आदिवासी बस्ती में जाऊंगा वहाँ से वोट ले आऊँगा और सामान्य लोगों से भी इनके काफ़ी अच्छे संबंध हैं। और ये कह रहे हैं कि हमारे नंद किशोर जी को अगर पार्टी टिकट देती है तो ये इस क्षेत्र से फिर से कमल खिला देंगे, ये इनका कहना है। जी बहुत बहुत जी जी हमारे बीच मौजूद हैं ये पटेल साहब हैं, shivpuri shivpuri से ये आदिवासी समाज से पटेल हैं। काफ़ी अच्छी इनकी वोट बैंक है और काफ़ी आदिवासी जो हैं जो इनको अपना नेता मानते हैं। ये भी आज यहीं नंदकिशोर सरपंच साहब के समर्थन में आए हैं। ये जो कच जी सर आपका क्या नाम है सर?
मेरा नाम रामजी लाल पटेल हूँ, मैं ग्राम shivpuri से हूँ और मैं समाज ब्लॉक अध्यक्ष, मैं बावन सरपंचन पंचायतन का अध्यक्ष भी बना हूँ, अध्यक्ष भी हूँ मैं। और मेरे जो कहना कहना चाहता हूँ कि मैं समाज के प्रति बहुत से भोले हैं बेचारे, उनके लिए आगे बढ़ा तो हमारे बाल बच्चे भी पढ़े लिखे हैं और अच्छी उन्नति पर पहुँचे, अच्छे अच्छे पदों पर पहुँचे तो हमारी आदिवासियों का विकास हुआ है। इसलिए हम ऐसे ऐसे आदमी को चाहते हैं कि हमारे आगे विकास के लिए बढ़ा सके। हम उसको ही चाहते हैं कि हमारे हमारे हम सभी, मैं दोनों पार्टी से कहना चाहता हूँ कि हमारे आदिवासी को टिकट दिया जाए तो ठीक है, नहीं तो हम तो हम निर्दलीय सर विधायक उतारेंगे।
पटेल साहब का कहना है सभी पार्टियों से, विशेषकर ये कह रहे हैं कि भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो वाकई में विकास चाहती है, madhya pradesh में विकास हो और आदिवासियों का विकास हो, यही आप कहना चाहते हैं। लेकिन ये चाहते हैं कि कैंडिडेट भी ऐसा हो जो विकास में एक तरह से सहायक बने, विकास की गति को लाए, विकास में रोड़ा ना बने वो, ये ऐसा पटेल साहब का कहना है। और अगर ऐसा नहीं करते हैं तो ये फिर मजबूर होंगे कि निर्दलीय कैंडिडेट को उतारा जाए। ये हमारे साथ सरपंच साहब एक और मौजूद हैं, अदनाथ जी, ये भी बताएंगे कि क्या सर आप रामचरण जी आप क्या चाहते हैं, क्या आप क्या क्या आप मतलब ऐसी बात रखना चाहते हैं नंदकिशोर जी से जिससे बीजेपी पार्टी ये सोचने को मजबूर हो कि इन्हें टिकट दिया जाए?
मतलब मेरा कहना चाहिए कि ऐसे हमारे वरिष्ठ मतलब बुजुर्ग वरिष्ठ मतलब शिक्षित पढ़े लिखे आदमी को टिकट दिया जाए, उसी मतलब समाज में जो विकास करेगा ना और सीताराम जी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पर समाज तन से एक एकदम उनने मुँह मुँह फेर लिया है समाज तन से। परंतु मतलब कोई थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा होता तो न समाज की सोचता, पर समाज को बिल्कुल कुछ नहीं किया समाज का सीताराम जी ने।
उस उस वोट शेयरिंग वाली लिस्ट में से न जाने किन कारणों के कारण इनका नाम नहीं भेजा गया है, ऐसा सरपंच साहब का ही कहना है। यही बात है सर?
हाँ, ऐसे यही लग रहा है।
अब सरपंच साहब कह रहे हैं कि मैं इतना समर्पित कार्य करता हूँ, समर्पित हूँ पार्टी के लिए, और ये कह रहे हैं कि मुझे टिकट दिया तो मैं पार्टी को विजय भी दिला के लाऊंगा, ये भी एक दावा कर रहे हैं और इनके समर्थक भी कर रहे हैं। अब पार्टी ने टिकट क्यों नहीं दे रही, उनके मुख्य कारण क्या है, वो भी हम इनसे जान लेते हैं। सर, ऐसे क्या मुख्य कारण है कि पार्टी आपको नज़रअंदाज कर रही है?
देखो ऐसा है, जो आदिवासियों के बीच में आदिवासी और पर समाज के लिए, गरीब समाज के लिए लड़ता है, तो कुछ नेता या कुछ ऐसे अधिकारी रहते हैं तो वो नहीं चाहते वर्कर के लिए। लेकिन हमारा एक सोच है कि हम अब की भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल खिला के रहेंगे। शिवराज सिंह जी को दोबारा उनके नेतृत्व में हम सरकार बनाना चाहते हैं। लेकिन अब ऐसा हुआ तो क्या है कि आदिवासी का एक आत्मा बल टूट जाएगा कि हमें बीजेपी अब नहीं चाहती। तो हमारा एक ही लक्ष्य है कि हमारा ये कैसे भी करके हम पार्टी को जिताएंगे। और हमारा ये ऐसा कौन सा मैंने कोई बुरा किया है, जब भी कोई विधायक विधायक आता है, कोई मंत्री भी आता है, वो कोई मुख्यमंत्री भी आता है, कोई भी आता है, हम तत्काल मतलब सभी व्यवस्था का, सभी जनता का इकट्ठा करके सभी के अपनी पार्टी का ने, ने, मतलब जनाधार को बराबर बरकरार रखते रहे रखते हुए भी आज हमारा अब उसमें टिकट में नाम नहीं ले रहे, तो ये हमें बड़ा दुख की बात है। और ऐसा नहीं होता है तो समाज कहेगी मैं उसके संग में चलूँगा, पार्टी हो चाहे कुछ भी हो, मैं पक्ष।
मैं खुश कर लेवा।